Basic science series में आपका स्वागत है। यहाँ हम बुनियादी विज्ञान के अत्याधुनिक विषयों पर गहन चर्चा करते हैं। मैं आपका होस्ट लोकेंद्र कुमार और आज हम Ferroptosis नाम की प्रोसेस को समझेंगे, जो कोशिका मृत्यु या सेल डेथ का एक नया और दिलचस्प प्रकार है। इस कड़ी में हम उसके मॉलिक्यूलर मैकेनिज्म, साथ ही साथ सेलुलर कंसीक्वेंसेस और पोटेंशियल थेरेपेटिक एप्लीकेशंस, यानी वो किन किन जगहों पे नई थेरेपी डेवलप करने के लिए यूज़ हो सकती है, उनके बारे में पता लगाएंगे। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो शुरू करते हैं। Ferroptosis कोशिका मृत्यु या सेल डेथ का एक नॉन एपोप्टोटिक रूप है, जो लिपिड पेरोक्साइड विशेष रूप से पूफा नामक particular chemical that is polyunsaturated fatty acid के साथ जुड़ा है। इसे पहली बार 2012 में विभिन्न शारीरिक रोग संबंधी संदर्भों में एक इंपॉर्टेंट प्रोसेस के रूप में बताया गया। आइए इसको थोड़ा डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। अगर हम इसके मूल की बात करें या कोर कोर प्रोसेसेस की बात करें तो Ferroptosis में सेलुलर Iron metabolism और एंटीऑक्सीडेंट रक्षा प्रणालियों का डिसरेगुलेशन शामिल है। कई प्रमुख फैक्टर्स की एक जटिल परस्पर प्रक्रिया इस क्रिया को व्यवस्थित करती है। सेंट्रल फैक्टर्स में से एक ग्लूटाथियोन पेरोक्सीडेज 4, जिसको कि जी पी एक्स फोर कहा जाता है, ये एक तरह का एंजाइम है जो लिपिड पेरोक्साइड्स को खत्म करने और सेलुलर रेडॉक्स संतुलन यानी सेलुलर रेडॉक्स बैलेंस बनाने में मदद करता है। Ferroptosis में एक अन्य महत्वपूर्ण घटक आयरन पर निर्भर एंजाइम प्रणाली है, जिसे लाइपोऑक्सीजनेज पाथवे कहा जाता है। ये लाइपोऑक्सीजनेज पाथवे पूफा के ऑक्सीकरण या ऑक्सीडेशन को करने के लिए आयरन का उपयोग करता है, साथ ही साथ रिएक्टिव लिपिड स्पीशीज का निर्माण करता है जो फेरोप्टोटिक सेल डेथ को बढ़ावा देता है। प्रो एपोप्टोटिक और एंटीऑक्सीडेंट मॉलिक्यूल्स या अणुओं के बीच एक डेलिकेट बैलेंस, नाजुक संतुलन Ferroptosis की प्रोसेस को स्ट्रांगली कंट्रोल करता है। उदाहरण के लिए सिस्टीन ग्लूटामेट एंटीपोर्टल सिस्टम एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यह ग्लूटामेट के बदले सेल में सिस्टीन का आयात करता है, जो ग्लूटाथियोन के बनाने के लिए बहुत आवश्यक है। एक एंटीऑक्सीडेंट जो लिपिड पेरोक्सीडेज को काउंटरएक्ट करने में मदद करता है।
अब आइए Ferroptosis के व्यापक महत्व, ब्रॉडर सिग्निफिकेंस को एक्सप्लोर करें। हालांकि अभी भी इस क्षेत्र में रिसर्च यानी अनुसंधान बहुत ही सक्रिय है। Ferroptosis को विभिन्न शारीरिक और रोग प्रक्रियाओं के साथ जोड़ा गया है। उदाहरण के लिए यह न्यूरोडीजेनरेटिव बीमारियां जैसे पार्किंसन और अल्जाइमर के साथ साथ किडनी इंजरी, लिवर डिजीज के साथ भी जुड़ा हुआ है। इसके अलावा एंटी कैंसर थेरेपी, स्पेशली जब कैंसर को टारगेट करना होता है, कैंसर कोशिकाओं के खिलाफ स्ट्रेटजी के रूप में Ferroptosis प्रोसेस को यूज किया जाता है। ट्यूमर कोशिकाएं अक्सर Iron metabolism और एंटीऑक्सीडेंट सिस्टम में चेंज को दर्शाती हैं, जिससे वे सेल्स, वो पर्टिकुलर सेल्स Ferroptosis के लिए ससेप्टेबल या संवेदनशील हो जाते हैं। यहाँ पे हम कैंसर सेल्स की बात कर रहे हैं। इसी वजह से नोवल थेरेपेटिक अप्रोचेस के विकास को आप प्रमोट कर सकते हैं, जिसमें स्मॉल मॉलिक्यूल इनहिबिटर और फेरोप्टोटिक के एक्टिवेटर्स भी शामिल हैं और जिस पर करंटली एट प्रेजेंट बहुत सारी रिसर्च हो रही है। संक्षेप में अगर Ferroptosis को समराइज करें, Ferroptosis को बताने की मैं यहाँ पे कोशिश करूं तो Ferroptosis एक novel fascinating form of regulated cell death है, जिसकी इंप्लीकेशन बहुत सारे एरियाज में है। फिजियोलॉजिकल हो गया, पैथोलॉजिकल कॉन्टेक्स्ट में इसका रोल है। इस प्रक्रिया में cellular iron metabolism, antioxidant defence system और Lipid peroxidation का बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल है। Ferroptosis के मॉलिक्यूलर मैकेनिज्म को समझना उन रोगों के लिए नए थेरेपेटिक ऑप्शंस प्रदान करने की पॉसिबिलिटी को बताता है, जिसमें Oxidative स्ट्रेस और सेल डेथ या कोशिका मृत्यु शामिल है। जी हाँ, इसी के साथ Ferroptosis पर आज का एपिसोड हम यहीं समाप्त कर देते हैं। हमें उम्मीद है कि इस चर्चा से आपको इस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के बारे में क्लैरिटी मिली है। हमेशा की तरह बायोलॉजिकल साइंसेस की सीमाओं को एक्सप्लोर करते रहें, जिज्ञासु आप बने रहें। हमारे अगले वीडियो में हमारे साथ बने, जहां Basic साइंसेस की दुनिया में एक और स्टिमुलेटिंग सा टॉपिक आपके लिए लेके आएंगे। तब तक एक्सप्लोर करें, सीखते रहें और ज्ञान की सीमाओं को आगे बढ़ाते रहें। धन्यवाद दोस्तों।